दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ration card को लेके, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट की तरफ से एक नया ऐप लॉन्च किया गया है, mera ration 2.0। इस ऐप के माध्यम से आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही घर बैठे ration card से संबंधित सारे काम कर सकते हैं। चाहे आपके ration card में किसी नए फैमिली मेम्बर को जोड़ना हो, चाहे आपका ई kyc स्टेटस देखना हो, चाहे मोबाइल नंबर अपडेट करना हो, ऐसे ही बहुत सारे काम कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं पूरे डिटेल में इस ऐप के बारे में बताऊँगा, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के गूगल प्ले स्टोर पे आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है मेरा राशन। जैसे ही आप टाइप करेंगे यहाँ पर देखिए आ गया है mera ration 2.0। आपको यही नया वाला करना है। आप यहाँ इसका लोगो भी देख सकते हैं। तो चलिए हम इसको इंस्टॉल करके आगे आपको लॉगिन करके दिखाते हैं। जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे आपको अलाउ करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लैंग्वेज अपनी सेलेक्ट करनी है। Then उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे देखिए आपको लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे दो ऑप्शन है, बेनिफिशरी यूज़र का और डिपार्टमेंट यूज़र का। तो हम लोग बेनिफिशरी हैं तो हम बेनिफिशरी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ नीचे आपको अपना आधार नंबर डालना है। ration card में जितने भी नाम ऐड हैं उनमें से किसी का भी आप यहाँ पे आधार नंबर डाल के लॉगिन कर सकते हैं। हमने अपना आधार नंबर और ये कैप्चा कोड डाल दिया है। अब हम नीचे यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे। देखिए हमने जैसे क्लिक किया हमारे मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेज दी गई है। वो ओटीपी को हम यहाँ डाल देंगे। तो चलिए हम ओटीपी डाल देते हैं। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। देखिए ओटीपी वेरीफाई सक्सेसफुली हो चुका है। अब आपको यहाँ पे क्रिएट करना है अपना एम पिन, और इसे आप छोड़ भी सकते हैं, मगर आप क्रिएट कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए हम अपना एम पिन क्रिएट कर लेते हैं, ताकि जब भी हम लॉगिन करें तो एम पिन डाल के लॉगिन कर पाएँ, ओटीपी की ज़रूरत ना पड़े। तो हम यहाँ पे कोई सा भी एक 4 डिजिट का एम पिन सेट कर लेंगे। उसके बाद फिर से री इंटर वही करेंगे। Then आपको यहाँ पे क्रिएट एम पिन पे क्लिक कर देना है। ये देखिए हमारा एम पिन सेव हो चुका है। अब हम ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ परमिशन आपको अलाउ करना है। Then आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका ration card देखने को मिल रहा है। ये डिजिटल ration card है। अब इसी तरीके से ration card देखने को मिलता है। और मैं आपको बता दूं, जैसा कि ये अभी नया ऐप लॉन्च हुआ है तो ये इसमें लॉगिन करने में कभी-कभी थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, तो आप समय रहते इसको अपडेट करते रहिए और बीच-बीच में आप ट्राई करेंगे तो आराम से आपका काम हो जाएगा। और दोस्तों अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद आप इसे फ्लिक करके पीछे भी देख सकते हैं, यहाँ पे आपके कितने मेंबर इससे जुड़े हैं। यहाँ पे देखिए सभी की डिटेल आ चुकी है और यहाँ पे आप क्लिक करके इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये देखिए आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा आपका ration card. उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे और भी कई सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि इनका 5 लोगों का मोबाइल नंबर इसमें अपडेट नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे आपको देखने को मिल रहा है मैनेज फैमिली डिटेल। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी फैमिली की पूरी डिटेल आ जाएंगी, जिन जिन लोगों का आपका ration card में नाम है। देखिए जैसे हमने इस पर क्लिक किया है, जितने भी फैमिली के लोग आपके ration card में जुड़े हैं उनकी डिटेल पूरी आ चुकी है। यहाँ से आप देख सकते हैं किसकी आधार ई के वाई सी हुई है, किसकी नहीं हुई है। यहाँ आप देखिए जिनका नहीं हुआ है not verified दिखा रहा है। तो आप यहाँ से चेक भी कर सकते हैं कि आपका जो आधार ई के वाई सी आपके Ration card से हुआ है कि नहीं हुआ है। और भी देखिए कई सारे ऑप्शन हैं। यहाँ पे देखिए आपको एडिट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके आप अपनी डिटेल को एडिट कर सकते हैं। और नीचे आपको रेड कलर में देखिए डिलीट का ऑप्शन दिख रहा है, आप इस डिलीट आइकन पे क्लिक करके जिस भी फैमिली मेम्बर का आपका डिलीट करना है आप डिलीट भी कर सकते हैं। क्योंकि देखिए पहले ऐसा नहीं था, आपको बहुत सारे चक्कर लगाने पड़ते थे, चाहे आपको खाद्य विभाग के जो अधिकारी हैं उनके पास, चाहे आप जनसेवा केंद्र से करवाते थे, या तो जो आपका कोटेदार है उससे आप डिलीट या तो नाम जुड़वाते थे, आप अपने से नहीं कर पाते थे। लेकिन अब इस ऐप के माध्यम से आप ये सारे काम कर सकते हैं। लेकिन अब इस ऐप के माध्यम से अब आप डिलीट भी कर सकते हैं। और ऊपर देखिए ऐड न्यू मेंबर का ऑप्शन दिख रहा है, इस ऐड न्यू मेंबर पे क्लिक करके आप अपने फैमिली में जितने भी नए सदस्य हैं उनको भी जोड़ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको अपने Ration card में किसी नए फैमिली मेंबर को जोड़ना या डिलीट करना है, अगर आप इस पर एक अलग सी वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं इस पर एक अलग सी वीडियो बना दूंगा। ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए मैं नहीं करके दिखा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको देखने को मिल रहा है ट्रैक माई Ration card, इसमें से आप चेक कर सकते हैं अगर किसी का आपने नाम डिलीट किया है या जोड़ा है तो उसका स्टेटस क्या है, ये सारी चीज़ आप इसमें से चेक कर सकते हैं। और अगर आपकी कोई शिकायत है तो यहाँ माई ग्रीवांस वाले पे क्लिक करके आप शिकायत भी दर्ज करा सकते हैं। उसके बाद जब नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं, सरेंडर Ration card का और Ration card ट्रांसफ़र का। सरेंडर Ration card का ये है कि जैसे आप Ration card का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं, तो यहाँ से आप सरेंडर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप अपना Ration card ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। जैसे कि आप एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं तो इसके माध्यम से आप ट्रांसफ़र भी करा सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप अपने हिसाब से इन ऑप्शंस का उपयोग कर सकते हैं। और दोस्तों इससे रिलेटेड कोई भी परेशानी आपको आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करिएगा, नहीं तो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा।